जग चुडेल की काली शक्ती से अपने भाक्त को बचाने आए बजरंग बली उसके बाद क्या हुआ आप देख रहे हैं हनुमान तर्शन गुजरात के गांधी नगर शहर में जगत राज नाम का एक बड़ा कपड़े का व्यपारी रहा करता था जो कि अपनी मेहनत और लगन से इतना बड़ा व्यपार बना चुका था और इतना बड़ा व्यपारी भीगन गया था वो बेहद ही मांदार और सज्जन सोभाव का व्यक्ती था अकसर गरीब और जरुरत मंदों को सहेता मुहिया करवाया करता था साथ ही जगतराज हनुमान जी का सीम भक्त था और प्रति दिल बजरंग बली की पूजा पाट और बड़ी आस्था भाव से उनकी पूजा किया करता था आसपास के सभी लोगों में अपने व्यवार के कारण जगतराज का बड़ा ही आदर सम्मान था जगतराज भी अच्छे और नेक कामों के बढ़ चड़ कर हिस्सा लेने में हमेशा आगे रहते थी सब कुछ सुख मेरूप से व्यतीत हो रहा था परन्तु जगतराज को ये मालूम नहीं था कि आगे कोई बड़ा संकट उनका इंतिजार कर रहा है एक दिन जब जगतराज रात के समय दुकान बंद कर अपने घर वापस आ रहे थी तब उनके सामने कैसी घटना घटित हुई जिसे देखने और सुनने वाले सब ही हैरान रहे गए जगतराज पैदल ही अपने घर की ओर पर रहे थी पैदल चलते हुए वो एक सुनसान रास्ते में जा पहुचे जहां पर जगतराज को भयानक अंधेरे के बीच एक बोंबती की रोशनी चलती बुच्छती नजरा रही थी उसने उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया और आगे बढ़ता रहा तब ही उसे महसूस हुआ कि किसी ने उसे बहुत तेज धका मा रहा है जिसके कारण वो जमीन पर गिर किया और उसके पैर में मोच सी आ गई और कोई अद्रश्य शक्ती उसे खड़ा होने से रोक रही थी परन्तु जगतराज को वहाँ कोई दिखाई नहीं दे रहा था उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है और अचानक से जगतराज को महसूस हुआ कि कोई और उसके मूझ को दबा कर उसकी सास को रोक रहा है खुद को ऐसे कठिन समय में पाकर बजरंग बली को याद कर अपनी आखे उन्होंने बंद कर ली और जैसे ही उसकी आखे खुली तब ही उसके अंधेरे से भरी सडक पर मुम्बती के उजाले में एक विशाल च्छाया उसे नजर आने लगी जिसका विशाल शरी था और हाथ में गदा था और देखते ही देखते जगतराज का जखड़ा हुआ शरीर आजाद हो गया कुछी पलों में पढच्छाई भी गायब हो गई जगतराज समझ गए कि बजरंग बली ने आज उनकी प्राणों की रक्षा की है उसने तुरंत घर पहुच कर जब अपने परिवार करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर भी करें मिलेगा अगली बार एक नई खास वीडियो के साथ अब तक करें बहुत बहुत धन्यवार देखते रहिए हनुमान तर्शन